अबरेबन स्वागत है फिर से मेरा एक और नए वीडियो में दोस्तों आज है हमारे साथ अल नीव ट्यूप 2023 तो इसमें क्या है खास क्या चेंजेस किये गया है क्या बदलाव किये गया है उसी से हम बात करेंगे और क्या है अन्रोड प्राइजिंग इसका हमारे पटना बिहार में वीडियो को फ्रेंट से सुरू करते हैं और वीडियो को सुरू करने से पहले जिन वाइन हमारे चैनल को और सुस्क्राइब ना किया हो प्लीज सुस्क्राइब कर दें ताकि आएसी और इंफर्मेटी वीडियो हम आप तक लाते रहें तो चलिए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी प्राइजिंग की तो जो इसकी प्राइजिंग पढ़ रहा है हमारे पत्ना बिहार में दो लाक टोटली नियू को कर दिया गया है इसकी फ्रेम फ्रेंब में इसका बदलाव कर दिया गया है तो सबसे पहले यह देख ले हम सामने bereber देख सकते हैं जो एद डाउन संटाइप की कर दी गई ए इसमें देखने को मिल जाता है इधर देखे तो इंडिकेटर की जो प्लेश्मेंट है की गई है उपर थोड़ा सा खाली शॉट आफ देखने में लगता है इसके अंदर आ जाए जो आप इंस्टॉल करवा सकते हैं वही नीचे की बात करें तो यहां देख सकते हैं जो डव्लू पीए का एपक्स का सस्पंसन है यह इसमें नहीं है 390 में आपको देखने को मिल जाता है यहां देखे तो हमें जो टायर साइज है वह एक सो दस सतर बटा सतरा का इसमें हमें तैर साइज देखने को मिल जाता है देख सकते हैं जो डिक्स की साइज है वह भी काफी पहले से बढ़ा दी गई है पहले उस साइड आता था डिक्स की जो प्रेट है अब इस साइड कर दिया है ताकि ब्रेकिंग जो है वह काफी और अच्छा इंप्रू अधार कर दिया गया है देख सकते हैं आपको दिखादे रहा हूं यहां जो फ्रेमिंग है वह टोटली चेंज कर दिया गया है जो सौकर है उस पीछे में भी आपको देख सकते हैं WPX यहां देख सकते हैं उसकी भी प्लेस्मेंट कर दिया गया है और यह जो पाउर करता है अगर हम इसमें बात करें तो 249 सी सी का इसमें हमें इंगन देखने को मिल जाता है जो की एक्टिष पीज का पाउर जो है वो प्रोड्डियूस करता है 25 अनन का तॉर्क कि इसमें हमें देखने को मिल जाता है यह देखने को मिल जाता है यह बरेक लिवर यहां देखने को मिल जाता है जो की काफी UX देखने Fraktion ल को बबटी है टेंग की काफी आगे तक और नजर रहा है जो haz Pa seperti w कि बात कर लें तो यहां किसमें को मिल जाती है वहां देखने को मिल जाता है और यहां देखने को मिल जाता है यहां देखने को मिल जाता है इसके रिलेटेड हम आगे बात करेंगे यहां देखे तो switches की quality वो काफी अच्छी कर दी गई है पहले मुतागे यह चेंज हो गया है किया यह मिल जाता है यहां जो हाजाद लाट की जो switch है वो हमें देखने को मिल जाती है यहां होन इंडिकेटर यह सारा mode वगारा selection करने का इसमें option हमें देखने को मिल जाता है फिर वही अगर हम इस side पीछे की बात करें तो यहां देख सकते हैं जो टायर साइज है वह 150-60 आर 17-inch के इसमें हमें टायर साइज मिल जाता है है वह चला रहा है सकते हैं और पीछे बैक लेट किया कर बात करें तो टोटल इसमें हमें बैक लाइट जो देखने को मिल जाता है आपको जला करके दिखा देता हूं जला एक बार फिर सब्रेक लेना भाई एक बार यह देखिए कि अपने सांदार देखने में यह लगती है रात के समय में थोड़ा सा टी सौट ऑफ डिजाइन इसमें देखने को मिल जाता है वह अगर इंडियन रोड पर चल रहे हैं इंडिया में बाइक अगर लॉंच किये तो कंपनी ने जो है वह साड़ी गाड़ इसमें हमें दे दिया है जो काफी अच्छा बात है इधर देख प्षूरर देखनें को मिल जाता है औरेंज वाइट कलर में जो की मिल जाता है तो यह न फिसमें हमें क्या का चलर लेता है जो instrument cluster के उपर इसमें हमें क्या क्या मिल जाता है सबसे अच्छी बात है यहां पर देख सकते हैं जो charging point है यह हमें इसमें देखने को मिल जाता है यहां से आप मोबाइल वगरा चार्ज कर सकते हैं USB type C है इसमें काफी अच्छा बात है जो जनेरेशन के इसमें हर गाड़ी अब प्रंट को भी on off कर सकते हैं यह है लो दिखा रहा इंजन temperature वगरा सेकेंड दो किलोमेटर चल चल चुका है वह टोटल यहां पास हमें देखने को मिल जाता है तो यहां पास positioning गेर इंडिकेटर पोजिशनिंग हमें देखने को मिल जाता है इंजन जल रहा है और भी इसमें दिखा देता हूं यहां से अप देख सकते हैं यहां से चिंज कर स्कता है यहां वो देखने को मिल जाता है यहां देख सकते हैं इस segment में भी हमको लगता है कि कोई बैक स्यम्ट प्रेंट में नहीं दे रही हिए जो जितना जो इसमें हमें फीचर मिल जाते हैं जो मतलब काफी सारा फीचर हमें देखने को बिल जाता है तो आउन्स्टोबन कलस्टर का डीटल जितना भी मतलब मैंने जो मिस्स किया हो उसके लिए sorry काफी information इसमें हमें देखने को मिल जाता है चले तो लास्ट में में आपको इसका exhaust का sound सुना कर दिखा देता हूं कि इसका exhaust note कैसा है काफी स्वांदार है यह idle positioning sound आप सुन सकते हैं यह अभी pipe जो है वो idle sound हमें देखने को मिल जाता है मतलब काफी सांदार sound है दोस्तों overall यह है detail review इस bike के उपर तो चलिए मिलते हैं किसी और next video में मैं ख्याल रखें ओके बाई बाई थैंक्यू